Welcome friends, मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Sam tutor club में। Andhra pradesh और delhi से GRAMIN DAK sevak का vacancy आया हुआ है, उसी के बारे में मैं इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूं। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक, कैसे आप इस फॉर्म को अप्लाई करेगा और क्या कुछ इस फॉर्म के अंदर है, तो इसी के बारे में इसमें आपसे बात करने जा रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट बॉक्स में आप अपना विचार रख सकते हैं। और यदि आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का घंटा बटन क्लिक करें और ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें।
चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और इस चैनल का कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं हो इसके लिए ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट करें।
तो वीडियो में आगे बढ़ने के पहले मैं आपको बता दूं कि इस फॉर्म को यदि आप फिलअप करना चाहते हैं और इसका डिटेल रूप से आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो उस नोटिफिकेशन का जो पीडीएफ फाइल है हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अप्लाई करने का जो है वह भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, उसका भी लिंक दिया हुआ है। तो एक बार वीडियो देखने के बाद हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर विजिट करें और वहां से आप इसका नोटिफिकेशन जो है पीडीएफ फाइल उसे आप डाउनलोड करके पूरा विस्तार रूप से पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं और इस फॉर्म को आप फिलअप भी कर सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि जो फॉर्म है अप्लाई होना चालू हो गया है, उसका जो डेट है वह 27 जनवरी से चालू हो गया है और लास्ट डेट छब्बीस जन छब्बीस फरवरी है, यानी अब यह डेट नज़दीक आ गया है, लास्ट डेट इसका तो फरवरी आ गया है। तो आप इसे चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई करना है। और इसमें किस तरह कोई एग्जाम नहीं है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसमें किस तरह का कोई एग्जाम देना नहीं है, आपको मेरिट लिस्ट के आधार पर भर्ती किया जाएगा। आप का जो क्वालिफिकेशन है टेंथ का क्वालिफिकेशन सिर्फ वही इसमें काम करेगा और कोई दूसरा डिग्री आपको नहीं काम करेगा। ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन से कुछ इसमें मायने है नहीं, कितना परसेंट नंबर उस हिसाब से इसमें आपको सिलेक्शन किया जाएगा। और इसका जो पेमेंट करने का जो भी डेट है वह भी 26 फरवरी ही है। और एज जो है आपको 18 वर्ष से मिनिमम 18 वर्ष से मैक्सिमम जो है वह 40 साल तक होना चाहिए। इसमें किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसी है तो इसमें 3 पोस्ट के लिए है, branch post master, assistant branch post master और dak sevak के लिए है। तो आप जो भी चाहे अपने हिसाब से उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें एक चीज़ और है कि आप जहां के लिए अप्लाई कर रहे हैं दोनों फॉर्म में, दोनों फॉर्म को मैं आपको बता रहा हूँ, जो हम जो Andhra pradesh से निकला है और delhi से निकला है, दोनों का जो है नोटिफिकेशन आपको का पीडीएफ फाइल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करिए। और दोनों के बारे में आपको बता दूं कि जिस क्षेत्र के लिए आप भरना चाह रहे हैं, जिस क्षेत्र में आप का जो post office है उसमें आप जाना चाह रहे हैं, तो उस क्षेत्र का आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए। और किसका क्या लोकल लैंग्वेज है यह मैं आगे आपको वीडियो में बताता हूँ और कैसे अप्लाई करें सब कुछ मैं आगे बताया हूँ। और एक चीज़ और है, इसमें जो फी है वह 100 रुपये लगेगा। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस जो, जो मेल कैंडिडेट हैं उनको 100 रुपये लगेगा और फीमेल है, एससी एसटी है, पीडब्ल्यूडी है, उन्हें किस तरह कोई फी देने की जरूरत नहीं है।
अब इसमें जो वैकेंसी है तो Andhra pradesh का टोटल दो हज़ार दो सौ छियानवे वैकेंसी है और दिल्ली पोस्टल सर्किल का जो वैकेंसी है तो उसमें आपको दो सौ तैंतीस वैकेंसी है। मैं एक लिस्ट नीचे बना कर रखा है, उसी से थोड़ा आपको हेल्प लेकर बता रहा हूँ। उसमें जो है, क्योंकि बड़ा लिस्ट हो जाता तो बताना थोड़ा सा परेशानी हो जाती है। और इसमें जो है एडिट का कहीं ऑप्शन नहीं होगा, तो फॉर्म बढ़िया से भरें, एक बार में ही आपको फिलअप करना है। और फिर फाइनल आपको जब फाइनल सेव जब करिएगा उसके पहले एक बार आप चेक कर लें कहीं तरह किस तरह का कोई कहीं मिस्टेक नहीं हो। और इसमें जो आप फी पेड करेगा तो आपको नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड जो भी हो, इसके माध्यम से ऑनलाइन पेमेंट आपको करना है। फॉर्म है वह ऑनलाइन ही भरा जा रहा है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है जो मैं आपको बता दिया, 10th पास होना चाहिए। साथ ही आपको कंप्यूटर का छः महीने का आपको जो कोर्स होता है उसको नॉलेज होना चाहिए। अब यदि किसी दो कैंडिडेट का मार्क्स सेम रहे, उस सिचुएशन में उनका किसी सिलेक्शन किया जाए, मेरिट लिस्ट कैसे बनाया जाएगा, तो उस सिचुएशन में जो सीनियर होंगे एज में सीनियरिटी के आधार पर उनका जो है सिलेक्शन किया जाएगा।
अब यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है जो सबसे पहले देख लेते हैं। Official website यहाँ पर दिया हुआ है H T T P S india post dot G O V dot in, या फिर इस पर आपको जाना है गूगल पर सर्च करके यू आर में ये टाइप करना है। इसका Official website पर जाने के बाद, या फिर मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, से यहाँ पर जा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करना है और यहाँ पर दिया हुआ है 27 जनवरी से 26 फरवरी तक लास्ट डेट है, जिसमें आपको अपना नाम, फादर नेम, मोबाइल नंबर जो आपको चालू है वही, और date of birth, gender, community, यदि आप जो फिजिकल हैंडीकैप्ड कैटेगरी से आ रहे हैं उनके लिए अपना डिजेबिलिटी यहाँ पर देना होगा, H H, O H, V H जो भी है। आप किस स्टेट से आपने 10th पास किया है, कौन सा बोर्ड से आपने 10th पास किया है, कब आपने 10th पास किया है। मैं पहले बता दूं, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ 10th का सर्टिफिकेट देना है और किसी अदर जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और हायर क्वालिफिकेशन का नहीं देना है, इसमें सिर्फ 10th का चलेगा। तो किस वर्ष आपने पास किया है, सर्टिफिकेट नंबर क्या है, आपका रोल नंबर क्या था, वो आपको डालना है। ये ज़रूर नहीं डालना है, लेकिन आपके पास यदि है तो आप कर दे सकते हैं उसमें। फिर है जो ट्रांसजेंडर में आते हैं तो उनको अपना जो भी है सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से। और फिर यहाँ पर दिया हुआ है कि एक कैंडिडेट सिर्फ और सिर्फ एक ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और एक ही एक मोबाइल नंबर से एक ही रजिस्ट्रेशन होगा। हाँ, अलग बात है कि एक रजिस्ट्रेशन से और जितने भी सर्कल में आप फॉर्म भरना चाह रहे हैं, जितने भी सर्कल से, तो सर्कल वाइज के हिसाब से आप फॉर्म भर सकते हैं एक उसी एक रजिस्ट्रेशन नंबर को यूज करके।
अब यहाँ पर फी के बारे में है जो मैं आपको बता दिया हूँ। O C, O B C, E W S, male candidate, ये सब जो आते हैं अनरिजर्व, ये सब जो हैं तो उनको सौ रुपया लगेगा। सौ रुपया जो फी है वो आपको देना पड़ेगा। और debit card, credit card, net banking किसी के माध्यम से आप दे सकते हैं। फीमेल है, ट्रांसजेंडर है, ट्रांसजेंडर वुमेन है, पीडब्ल्यूडी में आ रहे हैं तो उनको किस तरह कोई फी नहीं देना है। अब जो डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करना है तो उसका क्या साइज होना चाहिए जो देख लीजिए, और कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा। तो टेंथ का जो आपका सर्टिफिकेट है जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, 200 के बी तक इसका साइज होना चाहिए, 200 के बी का। और ये जो है ए फोर जो साइज होता है, ए फोर से ज़्यादा बड़ा साइज में आपको नहीं होना चाहिए जो पेज ए फोर होता है। फिर उसके बाद यहाँ पर है टेंथ का जो मार्कशीट है वह भी जेपीजी फॉर्म में होना चाहिए, 200 के बी का उसका भी साइज होना चाहिए और ए फोर से ज़्यादा यह भी नहीं होना चाहिए। हर हर तरह के कैंडिडेट के लिए अलाउ है, इस साइड आपको लिखा हुआ है। फिर डेट ऑफ बर्थ प्रूफ है, कह रहा है यदि टेंथ का जो सर्टिफिकेट मार्कशीट उसमें नहीं दिया हुआ डेट ऑफ बर्थ, तो जो आप डेट ऑफ बर्थ प्रूफ जो देते हैं तो वह भी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। और यहाँ पर दिया हुआ हर कैंडिडेट के लिए कंप्यूटर सर्टिफिकेट है वह भी जेपीजी फॉर्म में होना चाहिए, ए फोर साइज से ज़्यादा उसका बड़ा पेज नहीं होना चाहिए, 200 के बी तक यह भी अलाउड कर रहा है। फिर कम्युनिटी सर्टिफिकेट जो है वह जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, 200 के बी तक, ए फोर से ज़्यादा साइज बड़ा नहीं होना चाहिए। यह कह रहा है कि सिर्फ जो है S C, S T, O B C, E W S में जो आ रहे हैं इन लोगों के लिए अप्लाई होगा, अनरिजर्व के लिए अप्लाई नहीं होगा। जो क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट में जो आते हैं ओबीसी तो सीजी अप्रूव्ड होना चाहिए उनका। फोटो जो है जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, 50 के बी जो है 50 के बी तक फोटो होना चाहिए, 50 के बी, दो सौ इंटू दो सौ थर्टी जो है टू थर्टी पिक्सल, और ये हर किसी के लिए है। सिग्नेचर है वह जेपीजी फॉर्मेट में 200 के बी तक होना चाहिए और ये हर कैंडिडेट के लिए है। सर्टिफिकेट फॉर डिजेबिलिटी जो है यह 200 के बी तक ये होना चाहिए, ए फोर साइज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में। ट्रांसजेंडर में जो आ रहे हैं उनके लिए भी सेम ही चीज़ है जेपीजी फॉर्मेट में, और 200 के बी तक होना चाहिए और ए फोर से बड़ा साइज नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ और जो है कितना के लिए पेएबल होंगे कौन से पोस्ट वाले, तो जो bpm है branch post master मिनिमम 12,000 और for minimum TRC for five hours जो है 4 आवर्स के लिए जो है 12,000 और TRC for 5 hours level 2 तो उनको 14,500 तक मिलेगा। और असिस्टेंट branch post master और dak sevak का जो है minimum TRC for 4 hours के लिए 10,000 और मिनिमम टीआरसी फॉर 5 आवर्स के लिए जो है वह मिनिमम है वह 12,000 है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो है एज रिलैक्सेशन में आपको बता दिया था, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी बता दिया हूँ।
और उसके बाद यहाँ पर जो लैंग्वेज के बारे में आपको बताया था कि लैंग्वेज बाद में बताता हूँ, तो देखिए हर सर्किल के हिसाब से यहाँ पर दिया हुआ है। अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ वह दिल्ली का जो से जो निकला है G D G D S का, तो उसके बारे में आपको बता रहा हूँ। तो आप यदि आंध्र प्रदेश के लिए भरना चाहते हैं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका नोटिफिकेशन का पीडीएफ फाइल दिया हुआ है, आप उसे डाउनलोड करके देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश के लिए तेलुगु लैंग्वेज होना चाहिए जो लोकल लैंग्वेज है। असम के लिए असमी होना चाहिए और डिस्ट्रिक्ट ऑफ बराक वैली जो है इसके लिए बंगाली होना चाहिए। और उस हिसाब से यहाँ अपना खुद देख लीजिए, बिहार के लिए हिंदी होना चाहिए, छत्तीसगढ़ के लिए हिंदी, दिल्ली के लिए आप कर रहे हैं तो हिंदी होना चाहिए, गुजरात के लिए गुजराती। इस साइड में आपको जो है जो name of state union territory जो है, जो यहाँ पर जो दिया हुआ यूनियन टेरिटरी, उसके बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया है। और हरियाणा के लिए हिंदी होना चाहिए, हिमाचल प्रदेश के लिए जो लोकल लैंग्वेज आपको हिंदी होना चाहिए, जम्मू कश्मीर के लिए जो लोकल लैंग्वेज है वह उर्दू और हिंदी मतलब क्षेत्र के हिसाब से होगा। झारखंड के लिए हिंदी, कर्नाटक के लिए कन्नड़ा और केरल के लिए मलयालम, मध्य प्रदेश के लिए हिंदी, महाराष्ट्र के लिए मराठी और जो गोवा सेक्टर में आते हैं उनके लिए को कोंकणी मराठी। मैं उधर का हूँ नहीं महाराष्ट्र का, तो इसलिए हमें ये नहीं पता है। नॉर्थ ईस्ट का में जो है यहाँ पर आपको दिया अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, उस हिसाब से इधर आपको लैंग्वेज जो है लोकल लैंग्वेज, उड़ीसा के लिए उड़िया, पंजाब के लिए पंजाबी और चंडीगढ़ से जो बिलोंग्स करते उनका हिंदी और इंग्लिश। और राजस्थान के लिए जो लैंग्वेज है वह हिंदी होना चाहिए, तमिलनाडु के लिए जो है वह तमिल होना चाहिए, पांडिचेरी के लिए तमिल, फिर तेलंगाना के लिए जो है तेलुगु, उत्तर प्रदेश के लिए हिंदी, उत्तराखंड के लिए हिंदी, बंगाल में बंगाली, नेपाली। मतलब किस क्षेत्र से आप बिलोंग्स कर रहे हैं, किस क्षेत्र में आपके लिए आप फॉर्म अप्लाई करना चाह रहे हैं, उसके हिसाब से दिया हुआ। एक चीज़ और मैं वीडियो के शुरू में जो मैं आपको बोल दिया था कि जो मिनिमम है वह छः महीना का कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए, तो वो ऐसा नहीं है। बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग जो है मिनिमम आपको जो है यहाँ पर साठ दिन दिन का जो है आपको कोर्स होना चाहिए। अब यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप चाहें तो यदि आपको और कुछ जानकारी लेना है फॉर्म से संबंधित, यदि आपको कुछ मन में कुछ प्रश्न है तो इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप हेल्प ले सकते हैं। ईमेल आईडी भी दिया हुआ है। यह मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, यह जो है दिल्ली का जो से जो फॉर्म निकला है उसके लिए उसका मैं नोटिफिकेशन से आपको बता रहा हूँ। आंध्र प्रदेश का आप खुद जाकर नोटिफिकेशन जो है पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर लीजिएगा। फिर किसका क्या सैलरी है उस एरिया के हिसाब से यहाँ पर आपको दिया हुआ है स्केल ऑफ पे। आप ये क्या करिए कि आप खुद देख लीजिए क्योंकि ये बहुत बड़ा है, ये इसमें दो सौ तक है। इसमें देखिए ये आगे ये हम नीचे तेज़ी से मैं लेकर जा रहा हूँ, यहाँ पर आप खुद देख लीजिए ये जो है दो सौ दस है, तो यह काफ़ी बड़ा हो जाएगा बताना। आप खुद इसे आप देख लीजिए नोटिफिकेशन डाउनलोड करके, और आंध्र प्रदेश का जो है वह भी आप चेक कर सकते हैं।
तो फॉर्म भरने का डेट है वह आपको पार हो रहा है, जल्द ही अब इसका डेट भी खत्म होने वाला है, 26 फरवरी तक लास्ट डेट है। तो आप इस फॉर्म को यदि नहीं फिलअप किए हैं तो फिलअप कर दीजिए। सैलरी हालांकि इसका ज़्यादा है नहीं, तो फिर भी यदि यह जो वैकेंसी उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो बेरोजगार हैं, जो कुछ नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए बढ़िया है, वो फिलअप कर सकते हैं। जिनका एज निकल गया है, एज ज़्यादा हो गया है, तो वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। और एज में जो रिलैक्सेशन है तो वह एस सी एस टी के लिए 5 साल के लिए एज रिलैक्सेशन है, ओ बी सी के लिए 3 साल, जनरल वालों के लिए किस तरह कोई एज रिलैक्सेशन है नहीं। और जो फिजिकल हैंडीकैप में आ रहे हैं उनके लिए 10 साल का जो जनरली जो रहता है एज रिलैक्सेशन वह इसमें भी दिया गया है। और इस फॉर्म को आप फिलअप करना चाहते हो तो जल्दी कर दीजिए। और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में आप अपना राय जरूर रखें। और यदि आपने हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का घंटा अपने भी क्लिक कर दें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।